नमस्कार दोस्तों, all India anganwadi news channel की आज सुबह की सच्ची खबरों में आप सब आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी और सभी भाई बहन जो भर्ती के लिए भी इंतजार कर रहे हैं उन सबका स्वागत है। पूरा वीडियो देखना, भर्ती चाहे आंगनबाड़ी की हो या फिर आंगनबाड़ी बहनों की जो सुपरवाइजर होती हैं उनकी हो, तो भर्तियों से रिलेटेड जानकारी आपके बहुत काम आएगी। प्रमोशन के बारे में भी जानकारी आपको देना चाह रहे हैं। यहां पर पूरा वीडियो ध्यान से सुन के जाइएगा। सबसे पहले तो हम आपको बता दें, कहावत आप सबने सुनी होगी कि जब जागो तभी सवेरा, लेकिन आज के डेट में ऐसा नहीं है। देर से जागोगे तो दोपहर आपको मिलेगी। तो अभी आप जग जाइए, क्योंकि बाल विकास विभाग के लिपिक संवर्ग अपनी प्रोन्नति देने की मांग को लेकर के संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन हमारी जो आंगनबाड़ी बहनें हैं उत्तर प्रदेश में, उनका हाल बेहाल है। राशन वितरण के विवाद में कभी वो मारपीट में, कभी इन चीजों में ही बेचारी पड़ी रहती हैं। तो यहां पर आंगनबाड़ी बहनें अपने प्रमोशन को लेकर के जरा सा भी जो है ना तो विरोध दर्ज कर पा रही हैं, ना ही मांग कर पा रही हैं, और आगे विवादों में ही बेचारी फंसी हैं राशन वाले। और इधर जो है बाल विकास विभाग में लिपिक संवर्ग अपनी प्रोन्नति के मांग को लेकर के संघर्ष छेड़ रहा है। तो यहां पर बता दें, अमर उजाला में भी निकला है कि बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विभाग में लिपिक संवर्ग के पद खाली होने के बावजूद प्रोन्नति न दिए जाने से कर्मचारियों में रोष बढ़ता जा रहा है। बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार कर्मचारी के संघ के अध्यक्ष है अजीत कुमार यादव जी, महामंत्री अभिषेक वाजपेयी। इनके संबंध में विभाग की प्रमुख सचिव को पत्र लिखकर संवर्ग में प्रोन्नति से भरे जाने वाले पदों पर जल्द प्रमोशन देने की मांग की गई है। और जबकि उत्तर प्रदेश में ही 2017 से आंगनबाड़ी बहनों की प्रमोशन की प्रक्रिया चल रही है और वो कहने के लिए सिर्फ चल रही है, आज तक पूरी नहीं हो पाई, और इसमें कमी उत्तर प्रदेश सरकार की भी है। तो आप देखिएगा, यहां पर कर्मचारी संघ ने अपने प्रमुख सचिव को इसके लिए पत्र भी सौंप दिया, लेकिन हमारी आंगनबाड़ी बहनें और हमारे आंगनबाड़ी बहनों के यूनियन यहां पर प्रमोशन को लेकर के आप सब भी अपनी अपनी कमर कसिए और अपने हक के लिए संघर्षों को छेड़िए। ये मुरादाबाद में देखिए राशन वितरण के विवाद में मारपीट हुई है, तो वहीं का यह मामला है फैजुल्लागंज वगैरह का। यहां पर आप देखिए लाठी डंडे तक चल गए थे। अब दोस्तों चलते हैं आगे और आपको बताते हैं अगली जो खबर आ रही है, इस पर भी ध्यान देना। और मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता दूं, वीडियो अब शुरू हुआ है, अभी जब देखोगे तो बहुत मजा आएगा। यहां पर चाहे सुपरवाइजर भर्ती हो चाहे आंगनबाड़ी भर्ती हो, सारी अपडेट आपको इसमें मिलेंगी, बस आप पूरा देख के जाइएगा। सबसे पहले अपनी आंगनबाड़ी बहनों को एक सूचना देना चाहेंगे, समूह की बहनों को सूचना देना चाहेंगे। निदेशालय लखनऊ से कल 11 जून को एक सरकारी आदेश निकाला गया है और उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के जिला कार्यक्रम अधिकारी यानी डीपीओ को आदेश भेजा गया और कहा गया है SAG योजना जो है उसके अंतर्गत 11 से 14 वर्ष तक की स्कूल ना जाने वाली जो किशोरी बालिकाएं हैं उनकी सूचना निदेशालय में मांगी गई है 11 जून के सरकारी आदेश में। अब इसमें बता देंगे आपको, प्रारूप भी दिखाएंगे, सब समझा देंगे। इसमें बोला गया है, अवगत कराना है कि आपके द्वारा वित्तीय वर्ष 2021-22 में पोषण ट्रैकर पर किशोरी बालिकाओं की सूचना फीड कराई गई, जिसमें 11 से 14 वर्ष आयु तक की स्कूल ना जाने वाली किशोरी बालिकाओं की स्थिति स्पष्ट नहीं है। अतः प्रदेश के आंगनबाड़ी केंद्रों पर किशोरी बालिका योजना 11 से 14 वर्ष आयु तक की स्कूल ना जाने वाली किशोरी बालिका लाभार्थी की निम्न प्रारूप 1 और 2 पर सूचना चाहिए गई है। प्रारूप नंबर 1 के कॉलम आपको बोल रहे हैं, कॉपी पेन आप उठा लीजिए और फिर इसको लिख लीजिएगा, और नहीं है कॉपी पेन तो वीडियो को अभी जो टच करके रोक लीजिए और कॉपी पेन रख लीजिए। अब चलते हैं आगे, क्रम संख्या का कॉलम, जनपद का नाम का कॉलम, परियोजना का नाम का कॉलम, आंगनबाड़ी केंद्र के नाम का कॉलम, 11 से 14 वर्ष आयु तक की स्कूल ना जाने वाली किशोरी बालिका के नाम का कॉलम, जन्म तिथि का कॉलम, माता पिता का नाम का कॉलम है, मोबाइल नंबर का एक कॉलम है, लाभार्थी का आधार नंबर का एक कॉलम है। एक प्रारूप ये हो गया। दूसरा प्रारूप ये है, क्रम संख्या, जनपद का नाम, परियोजना का नाम और दिनांक 1/4/2021 के अनुसार 11 से 14 वर्ष आयु तक की स्कूल ना जाने वाली किशोरी बालिकाओं की कुल संख्या कितनी है, ये विभागीय अधिकारियों को देनी है। इस तरह से दो प्रारूप जो है मांगे गए हैं और ये डीपीओ को भेजा गया कि इस पर जानकारी जल्द से जल्द दी जाए। साथ ही आपको यह भी बता दें, इसमें यह भी लिखा हुआ है दिनांक 30 जून तक, कब तक? 30 जून तक ये चीजें उपलब्ध करवाई जाएं और आपका व्यक्तिगत ध्यान अपेक्षित है। उल्लेखनीय है कि आप पोषण ट्रैकर पर फीड सूचना तथा एमपीआर की सूचना से एक रूपता बनाते हुए उक्त जो प्रारूप पर सूचना प्रेषित करना सुनिश्चित करें। तो जो वहां पर पोषण ट्रैकर पर फीड होगा वो एमपीआर में भी फीड होगा, यानी वो जो एक रूपता हो, यानी ये नहीं कि वहां पर कुछ और चढ़ा है यहां पर कुछ और चढ़ा है, तो साफ सुथरा सही सही हो, क्योंकि जो चीजें सही होती हैं वो सारी जगह एक ही होती हैं, जो झूठ होता है वो तमाम तरह के रूपों में दिखाई देता है। अब आगे चलते आपको बताते हैं आंगनबाड़ी भर्ती का हाल, कौन कौन से जिले हैं उत्तर प्रदेश के जहां भर्ती चल रही है। और यहीं पर आपको एक समस्या का समाधान और कर देते हैं। जैसे अदर स्टेट के भाई बहन पूछते हैं हमारे यहां भर्ती कब आएंगी, हमारे जिले में कब होंगी, या हम इसमें क्या फॉर्म डाल पाएंगे, तो आप इसमें फॉर्म नहीं डाल पाएंगे। उत्तर प्रदेश के जो है यहां पर जिलों में भर्तियां चल रही हैं, बाकी अन्य राज्यों में नहीं चल रही हैं। अब यहां पर देखिएगा, जब वहां चलेंगी तो चैनल पर बताया जाएगा। बागपत में भर्ती चल रही है, बांदा में चल रही है, बाराबंकी में चल रही है, बिजनौर में चल रही है, चंदौली में चल रही है, गाजीपुर में चल रही है, कानपुर नगर में चल रही है, मुरादाबाद में चल रही है, रामपुर में चल रही है, सहारनपुर में चल रही है। इतने जनपदों में भर्तियां शुरू हैं, जिनमें मुरादाबाद का अगर हाल हम आपको बताएं तो जो लास्ट डेट है वो आपको 30 जो है जून तक वहां पर दी गई है। 30 जून तक आप आवेदन आंगनबाड़ी भर्ती सेविका सहायिका के पदों के लिए मिनी के लिए आप कर सकते हैं। यहां पर आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के 496 पद हैं और मिनी के जो है 59 पद हैं, 626 पद सहायिका के हैं। बाकी जो चीजें हैं वो यहां पर लिखी हुई हैं और ये सब हम पहले भर्ती चयन प्रक्रिया के शासनादेश में नियम कायदों को हम बता चुके, तो हम वो बताने वाले नहीं क्योंकि फिर वीडियो लंबा हो जाएगा। और अभी आपको सुपरवाइजर भर्ती से संबंधित भी जानकारी देनी है क्योंकि हमने कहा है इसी में बताएंगे तो इसी में आपको बताएंगे। बांदा जिले में आप लोग देख सकते हो ये भर्तियां आई हैं और यहां पर जो है आप देख सकते हो ये रहा कुल पदों का विवरण पूरा पूरा, कौन कौन सी परियोजनाएं हैं और वहां पर कितने कितने पद खाली हैं। तो परियोजनाओं का एक एक करके नाम बताने में काफी दोस्तों वक्त लग जाएगा, तो हम ये नहीं बताएंगे, लेकिन आप सब इसके लिए अपने वहां कैफे पर जाना और फॉर्म अप्लाई करने के लिए जब जाएंगे तो सारी जानकारी मिल जाएंगी। या balvikasup.gov.in website पर जाना और वहां से आपको विस्तृत जानकारी मिल जाएगी। 28 जो है जून तक वगैरह शाम 5 बजे तक इसकी लास्ट डेट है, तो बांदा जनपद में 28 जून तक लास्ट डेट है। अब रामपुर जनपद है, यहां पर भी आप देख सकते हो, यहां पर भी आमंत्रण वगैरह लिए जा रहे हैं आंगनबाड़ी भर्ती के लिए, जिसमें खाली पदों की संख्या 347 है, रिक्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ती की 347, मिनी की 100 और रिक्त आंगनबाड़ी सहायिका की 429 है। यहीं पर अगर बात करें हम लास्ट डेट की तो 30 जून जो है यहां पर भी लास्ट डेट विभाग ने रख दी है। कितनी रख दी है? 30 जून रख दी है रामपुर में भी। और बाकी आप देख लीजिएगा वेबसाइट हम फिर एक बार बड़ा बड़ा करके दिखा रहे क्योंकि यहां से आपको सारी जानकारी मिलेगी। balvikasup.gov.in Google पर सर्च करिए और आप उसमें जाइए। आगे देख सकते हो बलिया से भर्ती के बारे में भी सुनील भाई जी ने डाला था। यहां पर आप देखिएगा 9 जून को पोस्ट आ गई थी और इसमें आपको हम बता दें बाकी चीजें देखो 30 जून तक यहां पर भी लास्ट डेट रखी गई है बलिया जनपद में भी। इनके अलावा आप देखिए मुरादाबाद में भी भर्तियां शुरू हो गई हैं। अब यहां पर भी जो है 30 तारीख लास्ट डेट है, शायद अभी हमने बताया। इसके अलावा गाजीपुर में भी भर्तियां शुरू हो गई हैं और यहां पर आप देख सकते हो 1 जुलाई तक जो है यहां पर आप फॉर्म भर सकते हो। 1 जुलाई बोलो या 30 जून ही मान लीजिए, यानी इसी महीने फॉर्म भर लेना। 1 जुलाई ये मत समझ लेना कि जुलाई में भी फॉर्म भर जाएंगे क्योंकि 1 तारीख है ना। तो यहां पर आप देखिएगा और बाकी ये परियोजनाओं के नाम है, कहां कहां पद खाली है वो भी ब्यौरा दिया है, लेकिन हम एक एक परियोजना का नाम बताएंगे तो टाइम लगेगा। जैसा कि और आप लोग अपने वहां balvikasup.gov.in के वेबसाइट पर जाकर के चेक कर पाओगे आपके वहां कौन सा पद खाली है, और जब आपके गांव वार्ड क्षेत्र में खाली होगा तभी आप अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा अदर गांव में आप नहीं भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे जैसे अन्य भर्तियों में होता है। अब आगे देखिएगा रामपुर से भी ये मैटर आया था, यहां पर भी जो है 30 जून रखी गई है और ये अभी हमने आपको बताया था। इसके अलावा कानपुर में भी जो है 600 पदों पर आवेदन लिए जा रहे हैं और यहां पर भी आप देख सकते हो। तो इस तरीके से सारी चीजें चल रही हैं। 30 जून तक जो है कानपुर में भी जो है ये चीजें शुरू हैं। कानपुर शायद कानपुर नगर में। इसके अलावा देखिएगा सुधांशु भैया नमस्ते, बागपत से हूं, मेरी एक समस्या है, मेरी जन्मतिथि 20/3/68 है, मेरा प्रमोशन हो सकता है क्या? 9 साल से मेरे पास चार्ज है, मैं सहायिका हूं जिला बागपत से, मुझे बताने का कष्ट करें। देखिए ऐसे जो है बहनों को भ्रम रहता है, जब चैनल पर सारी चीजें बताई गई हैं, जब यह भी बताया गया है कितनी एज तक की बहनें अप्लाई कर पाएंगी, तो फिर ये कैसा जो है पूछना और ताछना। इसका मतलब यह है कि आप वीडियो नहीं देखती हैं, देखती हैं तो शायद आप समझ नहीं पाती हैं। 45 वर्ष साफ साफ बोला गया है, 45 वर्ष से अधिक उम्र नहीं होनी चाहिए। उसके अलावा सहायिका बहनों को आंगनबाड़ी के भर्तियों में अप्लाई करने के लिए 5 साल की छूट मिलती है, तो उनके लिए 50 साल है। लेकिन आप 68 से अपने साल काउंट कर लेना, 50 साल से आप ऊपर हो जाओगी तो आप कैसे अप्लाई कर पाओगी। अब आगे चलते हैं और आपको बताते हैं, जब हम खबरों को दिखाते हैं, आदेशों को पढ़ते हैं, तो गौर से सुना करो, समझा करो चीजों को। इनके अलावा अब बात करते हैं सुपरवाइजर भर्ती की। तो यहां पर बहन ने लिखा, भाई ये क्या है, विभाग की तरफ से इनको ये पीडीएफ भेजी गई है। अब ये पीडीएफ है वो वाली पीईटी एग्जाम की, जिसके बारे में मैंने कुछ समय पहले बताया था और शायद 21 तारीख तक आप इसके लिए आवेदन कर रहे होंगे। अभी देखिएगा यहां पर ये प्रारंभिक अर्हता परीक्षा प्रिलिमिनरी वगैरह एलिजिबिलिटी टेस्ट जिसको पीईटी बोलते हैं, और ये उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग लखनऊ से विज्ञप्ति जारी है। जैसा कि आप देख सकते हो 8 जून को ये निकल गया था। अब यहां पर आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो 21 जून रखी गई है। आप सब भाई बहन उत्तर प्रदेश के जो सुपरवाइजर की सीधी भर्तियों में अप्लाई करना चाहते हैं, अगर कोई भी बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, कम उम्र के हैं, पढ़े लिखे हैं, आप सब जो है भर्ती के लिए अप्लाई में बैठे हैं सुपरवाइजर की भर्ती के लिए, तो आपके लिए यह पीईटी का एग्जाम भरना बहुत ही जरूरी है। इसका फॉर्म अभी भरिए, 21 जून लास्ट डेट है। अगर आप नहीं भरेंगे और बाई चांस भर्ती आ गई तो फिर आप एक साल के लिए घर में बस मक्खी मारेंगे बैठ करके, यह भी याद रखना। और विभाग में भर्तियां जो है बाल विकास में बहुत लंबे लंबे समय के बाद आती हैं, तब तक पता चला आपकी शादी हो गई, आप बूढ़े हो गए और उम्र भी आपकी चली गई। तो इससे अच्छा है अगर आप सुपरवाइजर भर्ती में अप्लाई करना चाहते हो तो तैयार हो जाओ। सबसे पहले पीईटी का जाकर के कैफे से, जनसेवा केंद्र से ऑनलाइन फॉर्म भर दीजिएगा। ये पेपर आपको देना पड़ेगा, ये आप 100% श्योर हो जाइए। अभी ये इसकी अंतिम तिथि 21 जून है और आज आपको 12 जून हो ही चुकी है, टाइम बचा नहीं है, तो इस वीडियो को भी बहनों तक पहुंचा दीजिएगा। हम पहले भी बता चुके थे। अब इसके अलावा अब हम चलते हैं आगे। यहां पर कुछ तो चीजें ऐसे दी हुई हैं जो आप लोग अगर पढ़ेंगे तो तब भी आपको मदद मिल जाएगी, लेकिन हम आपको सीधा दिखाना चाहते हैं जो आपके काम का है, वरना आपको लगेगा सुपरवाइजर भर्ती में पीटी का क्या काम। तो अब हम दिखाते हैं आपको क्या काम है इसमें। इसमें साफ शब्दों में नीचे देखो, मुख्य सेविका व अनुदेशक आदि ये सब आ जाते हैं। ऊपर से पद मैं पढ़ रहा हूं, पदों का विवरण इसमें कौन कौन आएगा। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की परिधि में आने वाले पदों पर मुख्य परीक्षा के माध्यम से चयन की कार्रवाई किया जाना प्रस्तावित है। आयोग की परिधि में आने वाले पदों के अंतर्गत समूह गा के सीधी भर्ती के पद हैं जिनका वेतनमान ग्रेड वगैरह 5200 से लेकर के 20,200 ग्रेड पे और 1900 एवं इससे अधिक, किंतु वेतन बैंड 2 लिखा है 9300 से 34,800 ग्रेड पे रुपए 4600 इससे कम है। इसके अंतर्गत राज्य सरकार के अधीनस्थ यानी अधीन समूह गा के समस्त पद हैं। उदाहरण जैसे कौन कौन से हैं? कनिष्ठ सहायक का पद, आशु लिपिक का पद, गन्ना पर्यवेक्षक का पद, ग्राम पंचायत अधिकारी का पद, ग्राम विकास अधिकारी का पद, राजस्व लेखपाल का पद, चकबंदी लेखपाल का पद, लैब जो है टेक्नीशियन का पद, सहायक लेखाकार का पद और यहां पर कृषि प्राविधिक सहायक का पद, आबकारी सिपाही का पद, स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला में वो उनका भी पद जिसमें शायद आपकी एनम वेनम बहनें आ जाएं स्वास्थ्य कार्यकर्ता में, और मुख्य सेविका यानी आपकी सुपरवाइजर, तो मुख्य सेविका बाल विकास में सुपरवाइजर वो और अनुदेशक, इन सभी पदों पर जब आपके लिए भर्ती डायरेक्ट आएंगी नौकरी वाली, तो उससे पहले आपको पीटी एग्जाम क्वालिफाई आप हैं ये मांगा जाएगा। जैसे टीचर की भर्तियों में आपने सुना होगा टीटी का एग्जाम होता है, सुपर टेट होता है, यही सब एग्जाम सुने होंगे। इसी तरीके से प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यहां पर यूपीSSSC आयोग ने रख दी है बाकी की भर्तियों से पहले, ताकि छटनी हो जाए एक तरह की कि और सब बाहर हो जाए, लोग जो योग्य होंगे वही भर्तियों में फिर अप्लाई करेंगे, तो कराने में दिक्कत और ज्यादा पेपर में आगे उनको नहीं होगी। और इसकी वैधता 1 साल तक रखी गई है। शैक्षिक अर्हता में यही लिखा है, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम अर्हता जो हाई स्कूल या इसके समकक्ष होनी चाहिए। 10वीं अगर आप पढ़े हैं तभी आप पीटी के एग्जाम में जो है फॉर्म भर पाएंगे, और 10वीं अगर कोई पढ़ा ही नहीं है तो फिर इतने समूह गा के पदों में अप्लाई भी कैसे कर पाएगा? खुद से सोचिए, मुख्य सेविका के पद में वो क्या अप्लाई कर पाएगा अगर 10वीं पास नहीं है तो पढ़ा लिखा तो होना ही चाहिए। तो यहां पर तो समझने वाले हमारी बात को पहले से समझ रहे हैं। 18 से 40 वर्ष की उम्र होनी चाहिए, 40 से ऊपर अगर है तो पीटी का एग्जाम आप नहीं दे पाएंगे। बाकी कुछ जो है श्रेणियों में आपको छूट वोट मिल जाती है वो कैटेगरी वाइज। और देख लीजिएगा परीक्षा योजना के लिए पाठ्यक्रम वगैरह तो 20 फरवरी को अपलोड किया जा चुका है जो भी पाठ्यक्रम है, और पाठ्यक्रम को एक बार पहले भी हम चैनल पर दिखा चुके हैं क्या क्या आएगा, ये चैनल पर पूर्व में भी हम बता चुके हैं, ये आप सबको पता है जो वीडियो डेली देखते हैं, बाकी के लिए तो हम कुछ कह ही नहीं सकते। अब परीक्षा की तिथि भी लिखी है, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 की तिथि से आयोग की वेबसाइट के माध्यम से यथा समय आपको बाद में सूचित किया जाएगा। स्कोर के बारे में भी लिखा है कि 1 वर्ष तक इसका जो है ये भी रहेगा, रिजल्ट आएगा वो आपका मान्य रहेगा। ये चीजें यहां पर भेजी गई हैं। 21 जून तक आप पीटी के लिए आवेदन कर दीजिएगा, जब परीक्षा होगी तो परीक्षा देना, आप लोग तैयारी भी शुरू कर देना पढ़ाई के लिए। चैनल पर सारी चीजें पूर्व में बताई जा चुकी हैं। सुपरवाइजर की भर्ती के लिए अगर कोई आंगनबाड़ी बहनें या आपके घर में बेटियां या कोई और इंतजार में बैठा है तो उनके लिए काम आएगा, और बाकी के जो अदर लोग खुद ही पर्सनली देख रहे हैं सुपरवाइजर की सीधी भर्ती के तो उनके भी काम आएगा। और बहुत से लोग क्या सोचते हैं, वो पर्सनल मैसेज कर करके परेशान रहते हैं। अब भाई आप सोचिए, हम अकेले हैं, हम चैनल पर खबरें बताएं या एक एक को व्हाट्सएप पर उसकी काम की जानकारी दें। आप खुद से सोचिए, ये इतना आसान नहीं है। आप पूछने वाले भले ही कोई जो भी कर रहा होगा, एक अकेला खुद को सोच रहा होगा। हमारे पास आप सबके जैसे सैकड़ों मैसेज डेली आते हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि हम एक एक को डेली फिर अलग अलग से वही बातें बताएं जो हम चैनल पर आपको इकट्ठा बता देते हैं। तो अपना 10 मिनट का कीमती समय डेली निकालिए, चैनल पर आइए, वीडियो देखिए, क्योंकि आपको जानकारी चाहिए। अब दोस्तों चलते हैं आगे। बिहार सरकार से गवर्नमेंट आदेश आपको दिखाते हैं, 10 जून को निकला है। कर्मचारी भविष्य निधि एवं प्रकीर्ण जो उपबंध अधिनियम है 1952 के प्रावधानों का अनुपालन करने के संबंध में निदेशक महोदय ने सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी को लेटर भेजा और कहा है कि स्मरण में लाया जाए, प्रासंगिक पत्र द्वारा संविदा पर आधारित कार्यरत कार्मिकों को ईपीएफ आप देखिएगा में नियोक्ता के अंशदान की राशि की गणना करने का निर्देश दिया गया है। यदि संविदाएं सेवाएं जो है 28/2 में राशि उपलब्ध हो तो उनका अंशदान अपने स्तर से ईपीएफ में करने के संबंध में भी निर्देश निर्गत है। साथ ही यदि राशि उपलब्ध नहीं है तो उक्त राशि प्राप्त करने हेतु निदेशालय को अधियाचना भेजने का अनुरोध किया गया, परंतु इस संबंध में कोई भी प्रगति किसी भी जिला से अब तक निदेशालय को जो है संसूचित नहीं है, जो खेद का जनक है। ये यहां पर निदेशक महोदय ने बिहार में लेटर निकाला है कर्मचारी भविष्य निधि प्रकीर्ण अधिनियम को लेकर के, ये जानकारी चाहिए। इनके अलावा आपको बता दें एक मैसेज और आया, यहां पर बहन है संगीता बहन कुशीनगर से, उनको ये सामान मिला है और ये प्री प्राइमरी के तहत ही हर जगह दिया जा रहा है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के काफी जिलों में यह सामान पहुंच भी गया है, धीरे धीरे करके बाकी जगह भी जहां नहीं गया होगा वहां पर भी दिया जाएगा। अब चलते हैं आगे और आपको बता दें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में यह शेड्यूल आ गया है, 10 जून को निकल गया है। परीक्षाएं मैं आपको कुछ बता रहा हूं, हो सकता है आप में से किसी भाई बहन या उनके बेटे या बेटियां कोई भी इंतजार में हो इन भर्तियों का और उनकी परीक्षाओं का फॉर्म अप्लाई पहले से कर चुके हो। तो इसमें लिखा है यूनानी चिकित्सा अधिकारी स्क्रीनिंग परीक्षा 2018 की जो परीक्षा तिथि 25/7/2021 को होगी, यानी 25 जुलाई को। सम्मिलित राज्य कृषि सेवा वाली जो परीक्षा होगी 1/8/21 को। प्रवक्ता पुरुष और महिला राजकीय इंटर कॉलेज परीक्षा 2020 वाली 19/9/2021 को होगी। स्टाफ नर्स पुलिस और महिला परीक्षा 2021 जो है वो 3/10/2021 को कराई जाएगी। कब? 3/10/2021 को। सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ जो है सेवा और ऐसे करके सहायक वन संरक्षक, क्षेत्रीय वन अधिकारी, इनकी 24/10 को कराई जाएगी। संभागीय निरीक्षक प्रणाली परीक्षा 21/11 को कराई जाएगी। सम्मिलित राज्य कृषि सेवा मुख्य परीक्षा 26/11 को कराई जाएगी। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, ये परीक्षाएं 5/12/21 को कराई जाएंगी। प्रवक्ता पुरुष महिला राजकीय इंटर कॉलेज मुख्य परीक्षा 19/12/21 को कराई जाएगी। प्रधानाचार्य श्रेणी सेकंड, उप प्रधानाचार्य, सहायक निदेशक, ये सब 9/1 को कराई जाएगी 2022 में। और सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा 28/1/22 में, सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी 7/3/22 में, और यहां पर 2021 वाली, ऐसे करके सारी चीजें देखो लिखी हुई हैं। ये क्यों है ये हम आपको बता देते हैं, क्योंकि 2022 में चुनाव है और ये योगी सरकार का हथकंडा है। अब देखिएगा बिहार सरकार से एक और गवर्नमेंट आदेश आपको दिखाते हैं, 11 तारीख को कल ही भाइयों बहनों निकला है। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना जो है उसके अंतर्गत जो पात्र लाभुक हैं यानी लाभार्थी हैं उनको पंजीकरण उनके करने के संबंध में निदेशालय से सूचना भेजी गई है। अब इसमें लिखा गया है मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के अंतर्गत अधिक से अधिक जो पात्र लाभुक हैं उनका पंजीकरण कराने हेतु अन्य योजनाएं जैसे PMMVY, पोषण ट्रैकर, कैश सर्वे, अन्य अन्य, इनमें से पात्र जो लाभुक हैं कन्या शिशु को चिन्हित करके योजना अंतर्गत पंजीकृत किया जाना है और इसके लिए आदेश आया है पंजीकृत किया जाए एवं प्राप्त लंबित आवेदनों का अविलंब निष्पादन एक सप्ताह के अंदर कराया जाए। इसके बारे में निदेशालय से जो लेटर है वो डीपीओ लोगों को बिहार में भेजा गया है। अब दोस्तों आज का वीडियो इतना ही रखते हैं क्योंकि बोलते बोलते हम भी थक गए हैं, बाकी जानकारियां तो अभी बहुत सी लगी हैं, अब आपको अगले वीडियो में हम लाएंगे।